हेलो लिसनर्स, आज हम सीखेंगे कि वर्क स्पेस को न्यू हम कैसे क्रिएट करेंगे। मीन्स AdobeIllustrator में हम वर्क स्पेस को कैसे क्रिएट करेंगे। इसके लिए हमें क्या होगा कि जो भी हमारे पैनल्स होंगे ओपन या क्लोज होंगे या वो जिस पोजीशन में होंगे वो वैसा ही वर्क स्पेस को क्रिएट कर देंगे। मीन्स that हमने यहाँ पर कुछ चेंजेस की हुई हैं, ये देख सकते हैं हमने कि यहाँ पर हमने जो है यहाँ पे पैनल्स जो है चेंज किया हुआ है। अब हम चाहते हैं कि नया वर्क स्पेस जो है हमारा क्रिएट करना है, बट ये पैनल्स जो है हमारे ओपन है और इनकी पोजीशंस को भी हमने चेंज किया हुआ है, तो इन्हीं के अकॉर्डिंग ही हमारा वर्क स्पेस जो है वो क्रिएट होगा। इसके हमारे पास दो ऑप्शंस है। पहला ऑप्शन है हम विंडो मेनू में जाएंगे। विंडो मेनू में जाने के बाद यहाँ पर वर्क स्पेस होएगा, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो न्यू वर्क स्पेस। ये देखिए, जब हम इसको न्यू वर्क स्पेस करेंगे तो हमारे पास यही ऑप्शन आ जाएगी न्यू वर्क स्पेस का डायलॉग बॉक्स। एक बार हम इसको कैंसिल करते हैं। अगर हम यहाँ पर आते हैं अपने वर्क स्पेस बार पर और इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ से भी हम न्यू वर्क स्पेस को ओपन करेंगे तो सेम हमारे पास वही न्यू वर्क स्पेस का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। अब हम इसको नाम देंगे, for example A B C D India. इसको हम ओके करेंगे। अब हम देखेंगे यहाँ पर हमें डिस्प्ले हो रहा है हमारा वर्क स्पेस जो है ए बी सी डी, यानी कि ये जो हमारा है रीलेबल हो गया। अब हमें पता लग गया कि जो हमारा वर्क स्पेस है वो सेव हो गया है। अगर हमने इसमें कुछ चेंजेस करने हैं, फॉर एग्जांपल हम यहाँ से टाइपो टाइपोग्राफी को सिलेक्ट करते हैं तो हमारा जो है वर्क स्पेस अब टाइपोग्राफी आ गया है। अगर हम इसको वेब के ऊपर लेके जाते हैं तो ये वेब में आ जाएगा। वापस अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो वर्क स्पेस है ए जो हमने क्रिएट किया था ए बी सी डी के नाम से, उसके ऊपर सिलेक्ट करेंगे तो ये हमारा वापस उसी वर्क स्पेस में आ जाएगा। अगर आप विंडो मेनू में जाकर वर्क स्पेस पे क्लिक करोगे, यहाँ से भी आप अपने अकॉर्डिंगली जो भी वर्क स्पेस को सिलेक्ट करोगे वो आपको शो करेगा। फॉर एग्जाम्पल आपने सिलेक्ट किया वेब, तो अब यहाँ पर आप देखोगे कि वहाँ पर हमें वेब का वर्क स्पेस शो कर रहा है। और अगर आपने इसको वापस अपने उसी वर्क स्पेस पे लेके आना जो आपने क्रिएट किया था, तो जहाँ तो आप विंडो मेनू में जाकर वर्क स्पेस के ऑप्शन में जाकर A B C D India को सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इस वर्क स्पेस के बार पर आके directly A B C D India को सिलेक्ट करेंगे तो आपके पास आपका जो वर्क स्पेस है वो मेंशन हो जाएगा।
जो हमने पैनल्स को, जिन प्रॉपर्टी पैनल्स को हमने जिस तरीके से ओपन किया था, हमने उन पैनल्स की पोजीशन को चेंज किया था, वापस हमारे पास वही वर्क स्पेस जो है वो डिस्प्ले हो गया है। तो इस अकॉर्डिंगली हम अपने वर्क स्पेस को चेंज कर सकते हैं और क्रिएट कर सकते हैं। तो आज के ट्यूटोरियल में हमने AdobeIllustrator में एक न्यू वर्क स्पेस को कैसे क्रिएट करना है वो सीखा है। Thank you.